कोट के आदेश को सर्वर परी माना जाता है लेकिन उसमें एहम गोमी का निभाने वाले अधिवक्ता कोट की अवहेरना करते वे नजरा रहे हैं ताज़ा मामला कानपूर का है जहां पर एक अधिवक्ता ने कूट रचित दस्ता वेज बना कर कोट को गुमरहा किया और आरोपी को जमानत दिला कर जेल से रिहा करवा दिया कानपूर पॉक्सो कोट पर एक बड़ा परजिवारा सामने आया है कोट द्वारा जमानत निरस्ता करने के आदेश की कूट रचिना कर जमानत प्रिकृत का आदेश बनाया और परवाना बना कर आरोपी को जेल से रिवा कर दिया पिडित के अधिवक्ता ने शिकायक पर जिला जजज ने जाज करवाई तो कोट के पेशकार की मिली भगत सामने आने पर उसे निलंबित कर दिया गया है पिडित की ओर से रिपोर्ट दर्ज करने के लिए कोटवाली में तहरीर भी दी गई है गुजैनी के पिपॉली निवासी लड़की के साथ 6 जून को पड़ोसी नरेंदर सचान ने घर में घुसकर दोशकर्म किया था पिडित के पिटा ने गुजैनी थाने में नरेंदर के खिलाब पॉक्सो एक्ट के तहट रिपोर्ट दर्ज कराई थी पुलिस ने नरेंदर को गुरफतार कर जेल भेज दिया अपर जिला जजज 25 के विशेश पॉक्सो को अदालत में जमानत अरजी दाखिल की जिसे कोट ने खालिज कर दिया था कोट का आदेश ऑनलाइन एक कोट पर भी अपलोड कर दिया गया था इसके बावजूद एक सब्ता में ही नरेंदर जमानत पर जेल से बाहर आ गया और पिडित के घर पहुँचकर उसे धंकाने लगा पिडित ने जब अपने अधिवक्ता नरेश्रम मिश्रा के माथ्यम से क कोट में जानकारी की तो पता चला की संबादित नियाले के पेशकार अश्वनी नरेंदर के पैरोकार वा अधिवक्ता की मिली भगत से फरजिवारा कर जमानत निरस्त के आदेश को स्विकृत के आदेश में बदल दिया गया था नरेंदर की जमानत दाखिल कर उसकी जमानत जेल भिजवा दिया गया था वहीं पेशकार के खलाप रेपोर्ट हो गई है नई वस्ति का रहने वाला था उसको दिनांग 24 साथ 2023 को माननी न्याले के द्वारा उस अभियुक्त का जमानत प्रातनाप्रत निरस्त कर दिया गया था जबकि उसके बाद उसने कहीं भी अतरिक्त अपनी उस आदेश के विरुद रही जाकर पेशकार के जड़िये एक और जो निरस्ती आदेश्ता उस पत्त्र वली से गायब करा दिया गया आदेश को गायब कराने के बाद उसी फर्जी जवानत सुखरत आदेश के अदार पर उस पेशकार ने उस अभियुक्ट के विल बांड लेकर और उस अभियुक्त का रिहाई परवाना जेल से बेज कर उसको रिहा करा दिया रिहा होने के बाद जब वह अभियुक्त जो इस मुकदमे का वादी है उसको जाकर धमकी देता है कि देखा हमारे पास इतना पैसा है कि मैं तुमने मेरा क्या विगाड लिया तो वह हैरान हो पुना उस फोन करता और पूछता है कि वकील दाव आपने दो कहा तो जवानत खारीज हो गई है और यह तो घर पे आ गया मुल्जी तब आकर यहाँ जब पता कराया जाता है तब यह पता चलता है कि उस पत्रावली में वह जवानत अस्विक्रत का जो आदेश है वो गाइब करके और उसके इस्तान पर एक फरजी जवानत आदेश लगा दिया गया और उस आदेश से वो बाहर हो गया है जिसकी जानकारी होने पर दिनांग 10 अगस्त को मानिनी जिनपत ने आदिश माउदय को संपूर्ण प्रक्रण के संदर में एक लिखिश सिकाथी प्रातना पत्र वादी के हस्ताचर से और मेरे द्वारा सहिंक के रूप से दिया जाता है जिसमें कानपूर बाहर एसोसियेसन के द्वारा अपनी संसुती भी की जाती है कि तुरित कारवाई करने के लिए जिस पर मानिनी जनपत नियादीस मौदे द्वारा ततकाल संग्याल लिया जाता है और ततकाल उस फाइल को सील कराकर